Hello guys, welcome to my YouTube channel make maths easy. आज के हम इस वीडियो में ratio and proportion का पार्ट फोर पार्ट फोर के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैं ratio and proportion के थ्री वीडियोस ऑलरेडी डाल चुका हूँ, यानी पार्ट थ्री मैं बना चुका हूँ। इस वीडियो को देखने से पहले आप उन तीन वीडियो को ज़रूर देखना, जिससे कि आपको आने वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं जो मैं करने वाला हूँ तभी आपको वो क्लियर होंगे। तो इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप उन तीन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज कुछ मैं क्वेश्चंस लेके आया हूँ, ठीक है। तो हालांकि ratio and proportion कई सारे क्वेश्चंस में यूज़ होता है, जैसे ratio and proportion आपका एज में आयु वाले सवाल होते हैं उसमें यूज़ होता है, ratio and proportion आपका परसेंटेज में यूज़ होता है, ratio and proportion आपका मिश्रण वाले सवाल में यूज़ होता है, और ratio and proportion आपका इनकम और एक्सपेंसेस जो आय और व्यय वाले सवाल होते हैं उसमें भी यूज़ होता है। तो इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझना है आपको, ठीक है। अगर आपने कोई भी वीडियो स्किप किया तो आपको समझ में नहीं आने वाला है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सोनी, मोनी और टोनी को चौबीस सौ रुपये चौबीस सौ रुपये दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में बांटे गए, सबसे अधिक धन किसे और कितना मिला। तो एक चीज़ तो यहाँ पे क्लियर है, अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो आपको ये दिख रहा होगा कि चौबीस सौ रुपये किस अनुपात में बांटे गए हैं, चौबीस सौ रुपये बांटे गए हैं दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में। तो देखो, अगर आप चौबीस सौ को दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में बांटोगे तो ये तो बात क्लियर है कि जिसको पाँचवां हिस्सा मिलेगा, जिसको पाँचवां हिस्सा मिलेगा उसको सबसे अधिक रुपए मिलेंगे, ठीक है। चौबीस सौ को दो अनुपात तीन अनुपात पाँच में बांटा तो जिस, जिसको पाँचवां अनुपात मिला है उसको सबसे ज़्यादा रुपए मिलेंगे, ये बात तो क्लियर हो गई। यानी किसे मिलेंगे सबसे ज़्यादा रुपए, टोनी को मिलेंगे, ठीक है। अब कितने मिलेंगे वो हमें पता करना है। अब आप देखो कि यहाँ पर किस, किस अनुपात में बांटा है, दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में बांटा है। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, इन ratio को जोड़ लो। यहाँ से कितना टोटल आ रहा है, पाँच तीन आठ, आठ और दो दस, यानी दस टोटल कितना है, दस अनुपात में, अनुपात में है दस, और वैसे कितने रुपए हैं टोटल, चौबीस सौ रुपये। तो दस की वैल्यू हो जाएगी चौबीस सौ रुपये के बराबर, ठीक है। दस की वैल्यू हो गई चौबीस सौ रुपये के बराबर। एक की वैल्यू, एक की वैल्यू निकालो कितने रुपये हो जाएगी, चौबीस सौ बटे दस कितनी आ गई, दो सौ चालीस रुपये। भाई आप ये सोचो कि दस रुपये में, दस रुपये में अगर बीस टॉफ़ी आती हैं तो एक रुपये में कितनी आएंगी, दो टॉफ़ी आएंगी, यानी आप बीस को दस से डिवाइड करोगे। ऐसे दस रुपये में चौबीस सौ टॉफ़ी आती है मान लो, तो एक रुपये में कितनी आएंगी, दो सौ चालीस टॉफ़ी आएंगी। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है सबसे अधिक धन किसे मिला। सबसे अधिक धन मिलेगा पाँच वाले को, ठीक है। तो पाँच की वैल्यू हमें निकालनी है, तो पाँच की वैल्यू कितनी होगी, दो सौ चालीस गुणा पाँच, और यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा चौबीस पंजे होते हैं एक सौ बीस, यानी बारह सौ रुपये, ठीक है। बारह सौ रुपये मिलेंगे, किसको मिलेंगे, टोनी को सबसे ज़्यादा रुपये मिलेंगे। इतनी बात क्लियर हो गई। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अब आपको करना क्या है, इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन आपको बुक में मिले वो आपको लगा लेने हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन का, अगला क्वेश्चन करते हैं। एक व्यक्ति कुछ पैसे को चार दोस्त हैं ए बी सी डी में एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार अनुपात एक बटे पाँच अनुपात एक बटे छः के अनुपात में बांटता है, तो ज्ञात कीजिए कि किस दोस्त को सबसे कम पेन मिले, किस दोस्त को सबसे कम पेन मिले और कितने पेन मिले, कम और कितने, यहाँ इतने और, ये और ऐड कर लो इसमें, और कितने पेन मिले, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो क्या है, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी की वैल्यू कितनी है, एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार अनुपात एक बटे पाँच अनुपात एक बटे छः, ठीक है। यहाँ से आप क्या करोगे, मैंने आपको सिखाया था पिछले वीडियो में, जो मैं तीन वीडियो बना चुका हूँ उसमें आप सेकंड वाला वीडियो देखना, मैंने आपको उसमें बताया कि अगर ratio दिया हो आपका फ्रैक्शन में तो आप उसको सिंपल में पहले चेंज कर लोगे। तो मैंने क्या बताया था इसमें, इन क्या करोगे, जो भी डिनोमिनेटर होता है उसका एलसीएम लोगे, तीन चार पाँच छः का एलसीएम लोगे, तो तीन चार पाँच छः का जब एलसीएम निकालोगे कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा, ठीक है। अब एक क्या करोगे, एक बटे तीन की साठ से गुणा करोगे। देखो मैं इसमें यहाँ पे नहीं कर रहा, ये मैं पहले के वीडियो में बता चुका हूँ। तो आप क्या करोगे, अगर आपको देखना है कि इसको कैसे निकालना है तो पहले वाला वीडियो देखिए। मैं यहाँ पे डायरेक्टली कर दे रहा हूँ, यहाँ पे एलसीएम साठ आएगा तो एक बटे तीन की साठ से गुणा करोगे तो यहाँ आ जाएगा बीस। ऐसे एक बटे चार की साठ से गुणा करोगे तो पंद्रह, एक बटे पाँच की साठ से गुणा करोगे तो बारह, और एक बटे छः की साठ से गुणा करोगे तो दस, ठीक है। अब यहाँ आप देखो कि किसको सबसे कम पेन मिल रहे हैं, दस, दस अनुपात में आ रहा है तो यानी डी को सबसे कम पेन मिल रहे हैं। अब आप देखो टोटल पेन कितनी है, टोटल पेन कितने हैं इसमें, तो यहाँ पर टोटल पेन, अच्छा सॉरी, इसमें टोटल पेन नहीं दिए हैं, तो यहाँ पे हम कितने पेन हैं ये नहीं निकाल सकते, क्योंकि अगर यहाँ पे टोटल पेन दिए होते, बट हमें ये पता है कि किसको सबसे कम मिलेंगे, डी को सबसे कम मिलेंगे। मान लो कुछ पेन की जगह हम कर लेते हैं, कुछ पेन की जगह आप मान लो हमने कर लिया यहाँ पर इसका एक, ठीक है, हमने कर लिया एक सौ इकहत्तर पेन है। एक सौ इकहत्तर पेन को चार दोस्त ए बी सी डी में इस अनुपात में बांटते हैं, तो ज्ञात करो किस दोस्तों को सबसे कम पेन मिले और, और कितने पेन मिले। तो यहाँ से ये तो क्लियर हो गया है कि डी को सबसे कम मिले हैं। अब यहाँ पर देखो टोटल पेन कितने आ रहे हैं, यहाँ से इसको जोड़ोगे तो टोटल पेन आएंगे सत्तावन, और हमारे पास है कितने पेन, एक सौ इकहत्तर पेन। तो एक की वैल्यू कितनी होगी, एक सौ इकहत्तर बटे सत्तावन, ठीक है। यहाँ से काटोगे तो तीन आ जाएगा, एक बराबर तीन हो गया, हमें निकालना क्या है दस, दस बराबर कितना हो जाएगा तीन गुणा दस यानी तीस पेन। तीस पेन मिलेंगे किसको, डी को, ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। यहाँ पे हमने, यहाँ पे कुछ पेन था तो कुछ पेन जब देगा तो यहाँ पे आपसे ये नहीं पूछेगा कितने पेन मिले, ठीक है। ये मैंने अलग से ऐड कर दिया था। अगर आपको कितने पेन निकालने हैं तो यहाँ पे पेन की वैल्यू देगा आपको। तो मैंने ये मान लिया कि पेन जो थे हमारे एक सौ इकहत्तर पेन थे, ठीक है। तो यहाँ से आप निकालोगे तो ये टोटल करोगे कितना आएगा, टोटल हमारे ratio में आ जाएंगे सत्तावन और हैं कितने एक सौ इकहत्तर, तो सत्तावन की वैल्यू हो जाएगी एक सौ इकहत्तर के बराबर, एक की वैल्यू हो जाएगी तीन के बराबर, दस की वैल्यू निकालनी है, दस की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से तीस, यही हमारा हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब आ जाओ अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उनतालीस हज़ार सौ को ए बी सी में इस प्रकार बांटा जाता है कि उनका अनुपात ये है, तो बताओ कि ए बी सी का हिस्सा सी से कितने अधिक है। तो भैया मैंने आपको ये बताया था कि अगर अनुपात इस फॉर्म में दिया हो तो आप कैसे निकालोगे, कैसे इसको सिंपल अनुपात में चेंज करोगे। तो आपको क्या करना है, सिर्फ दो तीन चार का एलसीएम निकाल लोगे, एलसीएम निकाल करके सब में गुणा कर देना है बस, ठीक है। तो यहाँ से जो अनुपात आएगा, चलो मैं यहाँ पे एक कर दे रहा हूँ, दो तीन चार का जो एलसीएम आने वाला है वो बारह आएगा, तो सभी में बारह से गुणा कर दो, काट दो, दो चौक बारह, तीन चौक बारह, चार तीन बारह, छः आ गया यहाँ पे, दो चौक आठ आ गया, तीन तीन नौ। तो यहाँ से ए अनुपात बी अनुपात सी कितना आ गया, six ratio eight ratio nine आ गया। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर देखो ये कह रहा है कि तो बताओ ए तथा बी का हिस्सा सी से कितना अधिक है। अब यहाँ पे ए का हिस्सा कितना है सिक्स, बी का हिस्सा कितना है एट, तो ए और बी का अगर मैं हिस्सा निकालूँ तो टोटल कितना आ जाएगा, आठ और छः चौदह। सी का हिस्सा कितना है नाइन, तो ए और बी का हिस्सा सी से कितना अधिक यहाँ पे दिख रहा है, तो यहाँ हमें दिख रहा है कितना अधिक है बेटा, चौदह में से नौ गए पाँच अधिक है, ठीक है, पाँच अधिक है। अब देखो हमें ये पूछ रहा है कि कितना अधिक, अब हमें रुपए में निकालना है। अब आप ये देखो टोटल रुपए कितने हैं, उनतालीस हज़ार सौ रुपये हैं। यहाँ पर टोटल कितना हो रहा है ratio का, नौ आठ सत्रह और छः तेईस, तेईस बराबर किसके हो जाएगा, उनतालीस हज़ार सौ के। एक बराबर हो जाएगा उनतालीस हज़ार सौ बटे तेईस, ठीक है। तो यहाँ से जब आप एक की वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा, इसको जब सॉल्व करोगे तो यहाँ से आ जाएगा वन सेवन ज़ीरो ज़ीरो, सत्रह सौ आ जाएगा, ठीक है। एक की वैल्यू आ गई सत्रह सौ। अब आपको निकालनी किसकी वैल्यू, पाँच की, पाँच की वैल्यू हो जाएगी सत्रह सौ गुणा पाँच, तो आठ हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। किसको मिलेंगे, ये जो है कितना अधिक है, कितना अधिक है, पचासी सौ रुपये अधिक है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अगले वीडियो पर आ जाते हैं। आपको करना क्या है, इस टाइप के सारे क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। अगले वीडियो पर आते हैं। देखो अगला क्वेश्चन है, इकतीस हज़ार पाँच सौ को ए बी सी में इस प्रकार बांटना है कि यदि ए के शेयर से ढाई सौ रुपये, बी के शेयर से दो सौ अस्सी रुपये तथा सी के शेयर से पाँच सौ बीस रुपये कम कर दिए जाएँ तो उनका शेयर आठ अनुपात पंद्रह अनुपात बीस के अनुपात में हो जाता है, तो ए का हिस्सा क्या है। देखो ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना है आपको, इसको सॉल्व करने के दो तरीके होते हैं, ठीक है, इसके दो तरीके हैं। अब आप, मैं आपको पहले बेसिक समझा दूँ, इसका बेसिक है क्या। बेसिक इसका ये है कि आप इसमें ये देखो कि इकतीस हज़ार पाँच सौ को ए बी सी में इस प्रकार बांटना है कि ए के शेयर में से ढाई सौ रुपये, बी के शेयर में से दो सौ अस्सी रुपये, सी के शेयर में से पाँच सौ बीस रुपये कम कर दिए जाएँ तो उनका शेयर आठ अनुपात पंद्रह अनुपात बीस के अनुपात में हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक अभी एग्जाम्पल ले रहा हूँ। मान लो कि मेरे पास टोटल जो थे हज़ार रुपये थे, टोटल कितने रुपए थे, हज़ार रुपये थे। मैं फॉर एग्जाम्पल की बात कर रहा हूँ, अभी आपको समझना है, मैं आपको समझा रहा हूँ आसान तरीके से। अब मान लो इसमें तीन लोग हिस्सेदार हैं, इसमें तीन लोग हिस्सेदार हैं, ए बी और सी। चलो मान लो कि ए को हमने दे दिए तीन सौ रुपये, बी को दे दिए हमने चार सौ रुपये, चार सौ नहीं इसको मान लो पाँच सौ, बी को दे दिया हमने पाँच सौ रुपये और सी को दे दिया हमने दो सौ रुपये। अब फॉर एग्जाम्पल मैंने ए के हिस्से में से कर दिए पचास रुपये कम, इसके हिस्से में से कर दिए, बी के हिस्से में से कर दिए सौ रुपये कम और सी के हिस्से में से कर दिए मैंने सत्तर रुपये कम। अब आप यहाँ देखो, यहाँ कितना बचेगा ढाई सौ, यहाँ कितना बचेगा चार सौ, यहाँ कितना बचेगा एक सौ तीस। अब आप देखो कि कितने हुए टोटल जोड़ के, यहाँ पे चार सौ दो सौ, छः सौ, सात सौ, सात सौ अस्सी रुपये हो गए। अब यहाँ पे कितने बचे हमारे पास, टोटल जो बचा सात सौ अस्सी रुपये बचा। अब यहाँ पर देखो कितने कम किए हमने, हमने कम एक्चुअल में कितने किए हैं, पचास, सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और सत्तर कितने हो गए, तीन सौ बीस हो गए, ठीक है, तीन सौ बीस हो गए, सॉरी दो सौ बीस हो गए। अब दो सौ बीस इसमें से घटा दो, दो सौ बीस घटाओगे तो कितना बचेगा, सात सौ अस्सी बचेगा। तो यहाँ से हम क्या समझे, यहाँ से हमें एक चीज़ समझ में आ रही है कि जितना हम शेयर में से घटा रहे हैं उतना ही हम टोटल में से घटाएं तो सेम वैल्यू आएगी। आप ही देखो, ए का शेयर था तीन सौ, बी का शेयर था पाँच सौ, सी का शेयर था दो सौ रुपये। ए के शेयर में से पचास हमने कम कर दिए जो कि यहाँ ढाई सौ कम कर रहा है। बी के शेयर में से सौ कम कर दिए जो कि यहाँ दो सौ अस्सी कम कर रहा है। सी के शेयर में सत्तर कम कर दिए जो कि यहाँ पाँच सौ बीस रुपये कम कर रहा है। अब इसका इफेक्ट पड़ किस पे रहा है, इसका इफेक्ट पड़ रहा है टोटल पे। अगर हम शेयर में से कम कर रहे हैं तो भाई उतना टोटल में से भी तो कम होगा, होगा नहीं होगा। तो यहाँ पर हमने शेयर में से कम किया, हमें जोड़ के कितनी वैल्यू मिली, सात सौ अस्सी मिली। अब ये चेक करो कि जितना हमने कम किया है उस, उसको अगर आप टोटल में से घटा रहे हो उतनी वैल्यू मिल रही नहीं मिल रही है, हाँ मिल रही है, सात सौ अस्सी मिल रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि एक्चुअल में हम शेयर में से घटा रहे हैं लेकिन वास्तव में वो टोटल में से घट रहा है। अब आप देखो यहाँ पर, अब ये करना नहीं, ये तो मैंने आपको समझाया था केवल बेसिक के लिए। अब यहाँ से आपका क्वेश्चन होता है शुरू, यहाँ से आपका क्वेश्चन स्टार्ट होता है। यहाँ पर ये देखो, मुझे ये बताओ कि टोटल रुपए कितने हैं, इकतीस हज़ार एक सौ पचास। इसमें से कितने घटाओगे, इसमें से ढाई सौ घटाओगे, फिर कितने घटाओगे, दो सौ अस्सी घटाओगे, फिर कितने घटाओगे, पाँच सौ बीस घटाओगे। ये टोटल घट रहे हैं। इकतीस हज़ार एक सौ पचास में से ये सब घटा दोगे तो ये सब ज़रा घटाओ कितने बचेंगे, तो यहाँ देखो ये हो जाएगा आपका पाँच दो सात दो नौ, नौ सौ हो गया, नौ सौ और ये हो गया पचास, सौ, डेढ़ सौ ये हो गया, तो नौ सौ और डेढ़ सौ हो गया आपका, आपके हो गए एक हज़ार पचास। ठीक है, अब इसमें से घटा दो कितना बचेगा, जीरो, पाँच में से पाँच किया जीरो और एक में से एक जीरो गया एक, जीरो, तीस हज़ार सौ रुपये बचे। अब आपको तीस हज़ार सौ रुपये को कितने में बांटना है, तीस हज़ार सौ रुपये को बांटना है आपको आठ अनुपात पंद्रह अनुपात बीस में। तो यहाँ देखो आठ अनुपात पंद्रह अनुपात बीस की इन पूरा Ratio को जोड़ो कितना आएगा, बीस पंद्रह कितने हो गए, पैंतीस, पैंतीस और आठ, पैंतीस आठ हो गए फोर्टी थ्री। तो फोर्टी थ्री की वैल्यू कितनी होगी, तीस हज़ार सौ। फोर्टी थ्री की वैल्यू होगी तीस हज़ार सौ। तो यहाँ से आप एक की वैल्यू निकाल लो, तीस हज़ार सौ बटे में फोर्टी थ्री, इसको कर दो डिवाइड, सात बार जा रहा है, जीरो जीरो, कितना आ गया, सात सौ आ गया। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि ए का हिस्सा क्या है, ए का हिस्सा कितना है, आठ है ना, ए का हिस्सा है कितना, आठ है। तो कहाँ पे करूँ मैं इसको, यहीं कर दे रहा हूँ, यहाँ पे कर दे रहा हूँ। ए का हिस्सा कितना है, आठ है, तो आठ, एक की वैल्यू कितनी है सात सौ, आठ की वैल्यू कितनी जाएगी, सात सौ गुणा आठ, कितने हो जाएंगे, छप्पन सौ रुपये। ठीक है, छप्पन सौ रुपये। लेकिन आप एक चीज़ देखो कि ए का हिस्सा, एक्चुअल हिस्सा कितना है, एक्चुअल हिस्सा छप्पन सौ रुपये नहीं है, एक्चुअल हिस्सा ये है कि ए के शेयर में से ढाई सौ रुपये घटा दिए थे, लेकिन हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आप जोड़ना पड़ेगा। अगर आपको वास्तव में निकालना है कि ए का हिस्सा कितना है तो आपको यहाँ पर ढाई सौ रुपये जोड़ने होंगे, तो आपको यहाँ से आंसर आ जाएगा फाइव एट फाइव जीरो रुपये। तो ए का हिस्सा कितना होगा, फाइव एट फाइव जीरो रुपये। क्लियर हो गया? देखो एक बार और समझाता हूँ, इसको भूल जाओ, कुछ नहीं है ये। आप ये चीज़ ये ध्यान रखो कि जो शेयर में से घटाया जा रहा है वो आप किस में से घटाओगे, टोटल में से घटाओगे। क्यों घटाओगे, मैंने यहाँ समझा दिया था। आप इकतीस हज़ार एक सौ पचास में से ढाई सौ प्लस दो सौ अस्सी प्लस पाँच सौ बीस जितना शेयर था घटा दिया, कितना आया, तीस हज़ार सौ आया। अब इस तीस हज़ार सौ को हमने बांटा है आठ अनुपात पंद्रह अनुपात बीस में। अब इन अनुपात का योग देखो कितना आ रहा है, अनुपात का योग आ रहा है हमारा तैंतालीस, तैंतालीस किसके बराबर होगा, तीस हज़ार सौ के, एक बराबर किसके होगा, सात सौ के। इतनी बात क्लियर हो गई? ठीक है, एक बराबर किसके होगा, सात सौ के। अब हमें ए का हिस्सा क्या करना है, ए को कितना मिल रहा है, आठ मिल रहा है, तो एक, एक को एक की वैल्यू सात सौ, तो आठ की वैल्यू कितनी होगी, सात सौ गुणा आठ, छप्पन सौ आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखो, लेकिन क्या वास्तव में ये ए का हिस्सा है, ए का हिस्सा क्यों नहीं है, क्योंकि हमने ए के शेयर में से ढाई सौ रुपये घटा दिए थे पहले। अब वही हमें यहाँ पे क्या करने पड़ेंगे, जोड़ने पड़ेंगे। अगर हमें एक का वास्तविक हिस्सा निकालना है तो हमने छप्पन सौ में ढाई सौ रुपये जोड़ दिए, ये आपका आंसर आ गया ए का हिस्सा। ठीक है, क्लियर है? इस टाइप के क्वेश्चन आप करना नहीं आते हैं तो मुझे आप, मैंने आपको व्हाट्सअप नंबर दिया था अपना, यहाँ व्हाट्सअप नंबर लिख दे रहा हूँ, nine seven five nine two double eight six three eight. ठीक है, इस पर आप मैसेज कर सकते हो जो भी कोई भी प्रॉब्लम हो आपको किसी भी क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये को, देखो अलग अलग टाइप के क्वेश्चन करवा रहा हूँ मैं। अब इस टाइप के क्वेश्चन आपको खुद से घर से करने हैं। ये एक अलग टाइप आ गया, ठीक है, ये अलग टाइप आ गया, क्योंकि मैं सारे तो करवा करवा नहीं सकता इस वीडियो में, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। ठीक है, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। ठीक है, अब मैं ये अगला टाइप करवा रहा हूँ। बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये को चार मैन, पाँच वुमेन और सिक्स बॉयज़, चार आदमी, पाँच औरतें और छः लड़के के बीच वितरित किया जाता है, जैसे कि एक मैन, एक वुमेन और एक बॉयज़ के शेयर के बीच का अनुपात नौ अनुपात आठ अनुपात चार है। तो एक वुमेन का शेयर बताइए। मतलब सीधा साधा क्वेश्चन ये है कि बयालीस हज़ार पाँच सौ को चार आदमी, पाँच औरतें और छः लड़कियों के बीच में बांटा जाता है, और यहाँ पर दे रखा है कि एक आदमी, एक औरत और एक लड़के के शेयर का जो अनुपात है वो नौ अनुपात आठ अनुपात चार है। ठीक है, ये दे रखा है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, क्या करोगे, मैन, वुमेन और बॉयज़ के बीच में जो अनुपात है, एक मैन, एक वुमेन और एक बॉयज़ के बीच में अनुपात है वो लिख लोगे। नौ अनुपात आठ अनुपात चार आपने लिख लिया। इतना क्लियर हो गया। अब इसमें यहाँ देखो, यहाँ पर बयालीस हज़ार पाँच सौ को चार मैन, पाँच वुमेन और सिक्स बॉयज़ के बीच में बांटा जाता है। अब आप देखो कि एक मैन को कितना मिल रहा है, नौ मिल रहा है, तो चार मैन को कितना मिलेगा, चार मैन को मिलेगा छत्तीस। मिलेगा नहीं मिलेगा बताओ। एक आदमी को नौ मिल रहा है तो चार आदमी को कितना मिलेगा, छत्तीस। एक औरत को आठ मिल रहा है तो पाँच औरत को कितना मिलेगा, चालीस। एक लड़के को चार मिल रहा है तो छः लड़के को कितना मिलेगा, चौबीस। इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है, क्लियर है या नहीं है। अब यहाँ पे इसका जो अनुपात आ गया वो छत्तीस अनुपात चालीस अनुपात चौबीस आ गया। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखनी है, अब इसको आप काटोगे नहीं, ऐसा मत कर देना कि चार से सब कटना, चार से काट दिया, आपको इस अनुपात को काटना नहीं है। अब यहाँ पर देखो कि टोटल कितना आ रहा है अनुपात का, अनुपात का जो टोटल कितना आ रहा है, देखो अनुपात का टोटल आ रहा है चालीस और चालीस, अस्सी और बीस, कितना आ गया, सौ आ गया। ठीक है, तो सौ बराबर किसके है, बयालीस हज़ार पाँच सौ के। एक बराबर हो जाएगा बयालीस हज़ार पाँच सौ बटे सौ। हमें निकालना किसका, एक वुमेन का शेयर। एक वुमेन का शेयर कितना है, आठ है। आठ क्यों निकाल लिए, तो आठ बराबर हो जाएगा चार सौ पच्चीस गुणा आठ, यहाँ से गुणा करोगे तो चौंतीस सौ रुपये आ जाएगा आपका आंसर। ये आपका आंसर हो गया। दोबारा समझो इस सवाल को, करना क्या है इस सवाल में। इस सवाल में बेटा कुछ नहीं करना है। आप ये देखो कि एक मैन, एक वुमेन, एक बॉयज़ का अनुपात कितना दिया गया, नौ अनुपात आठ अनुपात चार दिया गया है। ठीक है, अब आप यहाँ पर देखो, जब एक आदमी को नौ मिल रहा है तो चार आदमी को कितना मिलेगा, छत्तीस। एक औरत को आठ मिल रहा है तो पांच औरत को कितना मिलेगा, चालीस। एक बॉयज़ को चार मिल रहा है तो छः बॉयज़ को कितना मिलेगा, चौबीस। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब इस ये ratio जो आया ये एक्चुअल वाला ratio है, ये चार आदमी, पांच वुमेन और सिक्स बॉयज़ का ratio है। इस ratio को हम ऐड करोगे तो आपका आएगा सौ। ये आ गया टोटल। टोटल हमारा कितना दिया है, बयालीस हज़ार पाँच सौ, तो सौ बराबर हो जाएगा बयालीस हज़ार पाँच सौ के, एक बराबर हो जाएगा बयालीस हज़ार पाँच सौ बटे सौ, तो यहाँ से आठ की वैल्यू निकाल लोगे, क्योंकि हमें निकालना है एक वुमेन का शेयर। एक वुमेन का शेयर कितना है, आठ है। आठ की वैल्यू निकाल लोगे, चार सौ पच्चीस गुणा आठ, चौंतीस सौ रुपये यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो फिर बड़ी हो जाएगी और अपलोड होने में दिक्कत आएगी, तो मैं इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। हालांकि पार्ट कितने ही बन जाए उससे मतलब नहीं है, बस आपको पढ़ाई करनी है और क्रम से चलना है। सिक्वेंस वाइज चलोगे तो सब कुछ समझ में आएगा। अब आपने एकदम से पार्ट फोर उठा के देख लिया तो आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला। ठीक है, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Stay home, stay healthy, thank you, bye bye.